Hey guys, welcome back to another video. So आज हम स्टार्ट कर रहे हैं chapter number four class eleven business studies का है, जिसका नाम है business services. क्या नाम है इसका? Business services. तो बेटा देखो, नाम से बड़ा ही क्लियर हो रहा है कि ऐसी सर्विसेज की बात करी जाएगी इस चैप्टर के अंदर जो कि बिजनेस के थ्रू यूज़ करी जाती हैं,
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
यानी कि बिजनेस उन सर्विसेज को यूज़ करके अपनी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करता है। यानी कि बिजनेस जो रन आउट होता है वो इन एक्टिविटीज़ को यूज़ करके ही या इन सर्विसेज को यूज़ करके ही रन आउट होता है। तो जो टाइप्स ऑफ business services हैं, इसके अंदर हमारे पास पांच सर्विसेज हैं जो कि हमें गिवन है। First one is banking, major role play करती है, insurance, transportation, warehousing and communication. बहुत ही ज़्यादा सिंपल चैप्टर है, इस पर वीडियो की इतनी खास नीड भी नहीं है, लेकिन स्टिल लाइन वाइज चल रहे हैं, सीक्वेंस वाइज, तो इसकी भी वीडियो आना ज़रूरी थी। First of all is banking, separate video में डिस्कस करेंगे इसे। Insurance ये भी सेपरेट होगा। Transportation, warehousing and communication combine कर देंगे एक वीडियो के अंदर, because they are the shortest one. Now taking an example, ये पांचों सर्विसेज एक एग्जाम्पल के अंदर लगा के देखते हैं कि हाँ, कि किस तरीके से इन सर्विसेज को यूज़ किया जाता है। एक माइंड में सेट होना चाहिए ना कि सर्विसेज यूज़ हो रही हैं, ये तो पता चल गया कि हाँ ये पांचों सर्विसेज बिजनेस फर्म यूज़ कर रही है, लेकिन ये भी देखना पड़ेगा किस तरीके से यूज़ हो रही हैं। एक इमेजिनरी एग्जाम्पल बनाते हैं और इन पांचों सर्विसेज को वहाँ पुट ऑन करते हैं, फिर एंड में कंक्लूजन निकालते हैं।
ओए, देखो अब मैं क्या करता हूँ।
सपोज करो ये है पार्टी ए और ये है पार्टी बी। देख लो भाई, हाँ पार्टी ए और पार्टी बी, माना इजी चैप्टर है लेकिन वीडियो अगर ओपन करिए तो देख लो। पार्टी ए और पार्टी बी, सपोज करो पार्टी ए ने पार्टी बी को क्या किया, कांटेक्ट किया, बाय फ़ोन किया, जो भी किया, इसने ईमेल किया कि भैया क्या रेट चल रहा है इस प्रोडक्ट का, ठीक है ना, इतनी क्वांटिटी चाहिए मुझे या ये ये चाहिए। इसने क्या किया, ऑर्डर फाइनल कर लिया। इसके बाद इसने मांगी कि पेमेंट दो भैया, फिर उन्होंने पेमेंट पहुंचाई कुछ एडवांस, ठीक है पेमेंट भी आ गई एडवांस। अब इनके क्या हुए, गुड्स डिलीवर्ड हो गए, ठीक है ना। अब ए के पास गुड्स आ चुके हैं तो ए अब उन गुड्स को रखेगा कहाँ, वेयर हाउस, जिसको हम आम भाषा में कह देते हैं गोदाम। गुड्स कहाँ रख गए हैं, गोदाम में। अब ए में भी उस गोदाम में जो गुड्स रखे हुए हैं, ठीक है ना, उनका insurance भी करवा सकता है। Insurance किस लिए होता है पता है, गुड्स का insurance क्यों होता है? सपोज करो किसी अनसर्टेनिटी की वजह से या तो आग लग गई या कुछ भी अनसर्टेनिटी ऐसी होती है जिस वजह से वो गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो इन that case सारा का सारा लॉस ओनर बियर ना करे, that's why वो उन गुड्स का insurance करा के चलता है। और insurance के लिए वो हर महीने प्रीमियम देता रहता है जो भी उसको देना होगा insurance कंपनी को, ठीक है ना। सो insurance करा सकता है, उसकी चॉइस है, कोई कंपल्शन थोड़ी होता है, ठीक है ना। तो अब हम देखते हैं और हाँ, यहाँ जो गुड्स डिलीवर हुए थे ये किसी ना किसी ट्रांसपोर्ट के मीन से तो हुए होंगे, by truck, by waterways, by airways, whatever the transportation chosen, लेकिन Transportation तो उसका हुआ है ना किसी ना किसी के थ्रू, कोई ना कोई चैनल तो होगा वहाँ पर, वाटरवेज, एयरवेज, जो भी है, रोडवेज। अब ये पांचों की पांचों सर्विसेज हम इस एग्जांपल में बहुत इजीली देख पा रहे होंगे कि ए ने बी को कांटेक्ट किया, that means यहाँ पर उसने Communication पॉइंट डन कर लिया। ऐसा नहीं है कि बिजनेस इनके अलावा कोई और सर्विसेज यूज़ नहीं करता, और भी सर्विसेज होती हैं डे टू डे लाइफ में, लेकिन स्टिल ये five of the major services हैं जो कि एक बिजनेस यूज़ करता है अपनी एक्टिविटीज़ को पूरा करने के लिए, अपनी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करने के लिए, ठीक है ना। फर्स्ट वन आ गई हमारे पास यहाँ पर कि उसने Communication कर लिया। सेकंड में पेमेंट जो एडवांस दिया by mode of banking system दिया होगा, second service done. Third goods deliver हुए तो ट्रांसपोर्ट सिस्टम यूज हुआ, Transportation डन। फिर जो गुड्स आए तो उसने कहीं ना कहीं रखे होंगे, उसको हम बोलते हैं वेयर हाउस, गोदाम, ये भी डन। लास्ट में अगर वो चाहता है तो गुड्स का insurance भी करा सकता है, तो ये भी डन। बहुत ही सिंपल एंड ईजी चैप्टर है, नथिंग इज, कोई भी ऐसी ट्रिकी चीज़ नहीं है जो आपको बड़ी दिक्कत करेगी कैसी भी। सो, मिलते हैं अपने पार्ट सेकंड में। Banking को लेके हम पूरा क्लैरिटी करते हैं कि Banking सर्विस के अंदर इसमें टाइप्स ऑफ बैंक अकाउंट है, service provide by the bank है और ई Banking भी है। तो ये तीनों पॉइंट्स को डिस्कस करने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो एक सेपरेट वीडियो में Banking को कवर करते हैं। Thanks for watching this video. बहुत सिंपल चैप्टर है, ईजिली निकल जाएगा, don't take tension, stay tune with KTP।